क्या कारण हैं जिससे भूलने की समस्या हो सकती है और कैसे इससे बचाओ किया जाए इस विशाय पर बात की हमारी समवाद्दाता किरन भारत द्वाज ने डॉक्टर पादमा शिरीवास्ता हो सकती कौण से कारक हमारी समरुन शक्ति और याददाश को प्रभावित करते हैं और कैसे इस समरुन शक्ति को बेहतर बनाया जा सकता है जानते हैं डॉक्टर पद्मा स्रिवास्तव से डॉक्टर पद्मा आजकल सभी के साथ कुछ न कुछ भूलने की आदत लगी रहती है क्या कारण है जो हमारी स्मर्ण शक्ति और यादाश को प्रभावित करते हैं Stress is the biggest factor कौन सी चीज वो stress करता है that is individualistic broadly तो हम कह सकते हैं जिन में जो risk factors है आपको पता है 30 साल 20 साल की उमर में BP है diabetes है वो है तो वो please control रखे very common mistake जो लोग करते BP ठीक हो गया दवाई छोड़ दो हम क्यूं खाएं वो ना करें हमारे जो रफतार बहुत तेज हो गया competitive हो गया और इसमें हमको race कर रहे है race में हमको आगे बढ़ना है आप ही सोचे आप तो journalism में है आपको कोई वक्त तो है नहीं जब भी कोई you know important news है तो आपको पहले उसको catch करना है वो रात को एक बजे भी हो या रात भर आपको जगना पड़े वो bite करने के लिए कैसे अपनी स्मरन शक्ती को बहतर बनाया जा सकता है you take vegetables या को healthy snack हमारे nuts रख दे nutrition you should not second is sleep तो किसी थरफ वो physical activity लेकर आए हाला कि 15 minute हो सुबा उठके वो physical activity कर दे bike चला दे walk में चला दे running कर ले yoga कर ले yoga में आप बस 15 minute लगाद लीजेगा कुछ आप अपने space में यह निकी कहीं जाके आपको करना है आपके घर पे ही एक जगे पे आप कुछ आसना कर दे ध्यान कर दे meditation कर दे कुछ skills सीख ले कुछ cooking ये कर ले कुछ एक new language कर ले वो लोग करते हैं ना कर दो ये कर दो सुड़ो को खेलो इसकी मतलब ये कि आप अपनी दिमाग को इस्तमाल कर रहे हो वो कर ले एक hobby बना दे whatever you do you do it happily धन्यवाँ डॉक्टर पदमा इस जानकारी के लिए जीवन में सक्रिय रहना बेहद उपयोगी है ठीक उसी तरह से मस्तिश्क और स्मृति को बेहतर बनाए रखने के लिए मस्तिश्क की सक्रियता भी आवश्यक है आप भी कुछ न कुछ नई चीज़ें सीखते रहिए और खुश रहिए जिससे आपकी स्मर्ण शक्ति और आपका स्वास्त बेहतर रहे किरन भार्दवाज डीडी नियूज